हेलो दोस्तों, welcome back to the channel HORIZON CLASSES। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ECOSYSTEM का STRUCTURE देखने देखेंगे। हमारे ECOSYSTEM में कौन-कौन किसके ऊपर डिपेंड होता है, कौन सा एनिमल किसके ऊपर डिपेंड होता है, प्लांट किसके ऊपर डिपेंड होता है, वो आज के इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों। पूरा कॉन्सेप्ट आज के इस वीडियो में जानेंगे। ECOSYSTEM का मीनिंग मैंने समझा दिया था जो चैनल में है। ECOSYSTEM किसे कहते हैं? ECOSYSTEM यानी हमारे ENVIRONMENT में प्लांट भी चाहिए, एनिमल भी चाहिए, सनलाइट भी चाहिए, रेन भी चाहिए, विंड भी चाहिए, हमारे एक ENVIRONMENT को प्रोटेक्ट करने के लिए, ENVIRONMENT की हर, हर एक की ज़िंदगी चलाने के लिए। सो, इसीलिए हमें ECOSYSTEM ज़रूरी है कि ECOSYSTEM बनाया गया है कि कौन किसके ऊपर डिपेंड होता है, उसे हम ECOSYSTEM कहते हैं। ये सारा STRUCTURE है जो कौन किसके ऊपर डिपेंड करता है वो आज के इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों। सो, चलिए हमारे वीडियो की शुरुआत करते हैं ECOSYSTEM का STRUCTURE की। तो दोस्तों हमारा ECOSYSTEM डिवाइडेड है टू टाइप्स में। एक आता है बायोटिक कंपोनेंट्स, दूसरा आता है अबायोटिक कंपोनेंट्स। बायोटिक कंपोनेंट्स में सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स आते हैं, जैसे प्लांट्स आते हैं, एनिमल्स आते हैं और अदर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी आते हैं। बायोटिक कंपोनेंट्स, बायोटिक कंपोनेंट्स यानी लिविंग ऑर्गेनिज्म। अबायोटिक कंपोनेंट्स यानी इसमें आता है नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म, जो हमारे ENVIRONMENT को लाइफ देने में, ENVIRONMENT को प्रोटेक्ट करने में काम आते हैं। जैसे इसमें आता है sunlight, rainfall, wind, chemical factors, ये सब आते हैं अबायोटिक में। फर्स्ट हम जानेंगे बायोटिक में क्या क्या आता है, उसके बाद हम अबायोटिक के ऊपर चलेंगे दोस्तों। बायोटिक में दो, बायोटिक में तीन प्रकार है। एक है प्रोड्यूसर्स, दूसरे है कंज्यूमर्स एंड तीसरे है डीकम्पोजर्स। अब प्रोड्यूसर्स कौन होंगे? प्रोड्यूसर्स यानी जो अपने आप ही, जो जिसके ऊपर भी डिपेंड नहीं होते हैं, अपने आप ही फूड का प्रोड्यूस करते हैं, उसे कहते हैं हम प्रोड्यूसर्स। इसमें और दो टाइप आते हैं, एक आता है फोटो ऑटोट्रॉप्स, दूसरा आता है केमो ऑटोट्रॉप्स। अब फोटो ऑटोट्रॉप्स किसे कहेंगे? फोटो ऑटोट्रॉप्स यानी जैसे प्लांट्स होते हैं, ट्रीज होते हैं, ये क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड की हेल्प लेते हैं, ये लेते हैं सनलाइट की हेल्प और सॉइल की मदद से ये अपना फूड अपे ही तैयार करते हैं। अब जैसे एग्जांपल के तौर पर कोई सा भी प्लांट आ जाए, प्लांट क्या करता है, सनलाइट की मदद लेता है, कार्बन डाइऑक्साइड की मदद लेता है और सॉइल की मदद लेके, वाटर की मदद लेके अपना फूड अपे ही तैयार करता है। अब इसको हम छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। फोटो यानी फोटो यानी लाइट, जो सनलाइट होती है। ऑटो, ऑटो जिसे कहेंगे, ऑटो कहेंगे सेल्फ, ट्रॉप्स यानी फूड, यानी लाइट की मदद लेते हुए वो अपने आप ही सेल्फ ही अपना फूड तैयार करता है, उसे हम कहते हैं ऑटोट्रॉप्स। अब सेकंड है केमो ऑटोट्रॉप्स। केमो ऑटोट्रॉप्स किसे कहेंगे? केमो ऑटोट्रॉप्स यानी अब जैसे बड़े-बड़े रिवर्स होते हैं और सीज होते हैं, इसमें कुछ बैक्टीरिया आपको दिखता है जिसका एग्जांपल है सल्फर बैक्टीरिया। वो क्या करते हैं, विदाउट सनलाइट, सनलाइट की मदद नहीं लेते हैं, वो विदाउट सनलाइट ही अपने आप अपना फूड तैयार करते हैं थ्रू दी केमिकल की मदद से। एग्जांपल जैसे हम इसको अगर अलग अलग करें, केमो यानी केमिकल की मदद से, ऑटो यानी सेल्फ और ट्रॉप्स यानी फूड, यानी केमिकल की मदद से वो अपने आप ही फूड अपना प्रिपेयर करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको सल्फर बैक्टीरिया यहाँ पर एग्जांपल आता है, आपको स्क्रीन के ऊपर फोटो प्रोवाइड कर रहा हूँ। ये क्या करते हैं, रिवर में विदाउट सनलाइट ही अपना फूड प्रोड्यूस करते हैं। और एक, एक कोई एग्जांपल दिख रहा होगा बॉटल का, बॉटल में सनलाइट तो नहीं आती, अपने आप ही वहाँ पर फूड प्रोड्यूस हो रहा है, उसे हम कहते हैं सल्फर बैक्टीरिया। सो यानी प्रोड्यूसर्स का काम क्या होता है, वो किसी दूसरे के ऊपर डिपेंड नहीं होते, जो इन्वायरमेंट में अवेलेबल है सनलाइट, वाटर, सॉइल की मदद से फूड प्रोड्यूस करते हैं और केमोऑटोट्रॉफ्स केमिकल की मदद से विदाउट सनलाइट ही फूड्स प्रोड्यूस करते हैं, इसे हम कहते हैं प्रोड्यूसर्स। अब सेकंड बायोटिक में लिविंग कंपोनेंट्स में आते हैं कंज्यूमर्स, यानी जो कंज्यूम करते हैं, यानी जो खाते हैं, उसे हम कहते हैं कंज्यूमर्स। जिसमें फर्स्ट आता है हार्बीवरस। हार्बीवरस किसे कहेंगे? हार्बीवरस यानी जो टोटली डिपेंड होता है प्रोड्यूसर्स के ऊपर, प्रोड्यूसर्स यानी प्लांट्स के ऊपर जो भी टोटली डिपेंड होता है हार्बीवरस। जैसे एग्जांपल आता है रैबिट आते हैं, इंसेक्ट्स आते हैं, बर्ड्स आते हैं, ये क्या करते हैं, प्रोड्यूसर्स को खाते हैं, जैसे प्लांट्स को खाते हैं। सेकंड है, और इसको हार्बीवरस को हम प्राइमरी कंज्यूमर्स भी कहेंगे। सेकंड है कार्निवरस। कार्निवरस है, कार्निवरस में दो टाइप्स आते हैं, एक तो आता है सेकेंडरी, एक तो आता है टेरिटरी। सेकेंडरी यानी जो हार्बीवरस को खाता है, जो हार्बीवरस, हार्बीवरस को जो खाता है उसे हम कहेंगे सेकेंडरी कंज्यूमर। जैसे एग्जांपल आ गया यहाँ पर फ्रॉग। फ्रॉग क्या खाता है, इंसेक्ट्स को आता है, इंसेक्ट्स किसमें आते हैं, हार्बीवरस में आते हैं। उसके बाद कार्निवरस में टेरिटरी कंज्यूमर जो बड़े एनिमल्स रहते हैं जो कार्निवरस को ही खाते हैं, कार्निवरस को खाते हैं। अब जैसे फ्रॉग कार्निवरस में आता है, फ्रॉग को कौन खाता है, स्नेक खाता है। और जैसे बड़े बड़े एनिमल्स, लॉयन क्या करते हैं, लॉयन रैबिट को भी खाता है, फॉक्स को खाता है। सो ये हो गया कार्निवरस, जो हार्बीवरस को खाते हैं और साथ ही साथ कार्निवरस को भी खाते हैं, ये हो गया कार्निवरस। थर्ड है ओमनीवरस। ओमनीवरस यानी जो प्लांट्स एंड एनिमल्स दोनों भी खाते हैं, प्लांट्स एंड एनिमल्स दोनों भी खाते हैं, उसे हम कहते हैं ओमनीवरस। जैसे एग्जाम्पल हो गया, एग्जाम्पल यहाँ पर आएंगे फॉक्स आएगा और साथ ही साथ रैट आएगा। रैट क्या करता है, प्लांट्स भी खाता है और एनिमल्स भी खाता है। और फॉक्स क्या करता है, प्लांट भी खाता है और एनिमल्स भी खाता है। ये आता है ओमनीवरस में। लास्ट है, और इसमें ह्यूमन भी आता है। ह्यूमन जैसे हम, जैसे व्यक्ति, जैसे हम लोग हम प्लांट्स के फूड्स भी खाते हैं, जैसे वेजिटेबल्स खाते हैं और साथ ही साथ हम मीट भी खाते हैं, उसे हम कहते हैं ओमनीवरस। लास्ट है डिट्रे सॉरी डिट्रीटिवरस। डिट्रीटिवरस क्या करता है, जो भी डेड एनिमल्स के डेड एनिमल्स का वेस्टेज रहता है, जो मरे हुए जानवर रहते हैं उनको खाते हैं, साथ ही साथ जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का वेस्टेज खाते हैं। जैसे इसमें एग्जांपल्स आता है आंट्स आते हैं, क्रैब्स आते हैं, अर्थवॉर्म्स आते हैं, ये सब होता है डेट्रीटिवरस में। सो दोस्तों ये था हमारा कंज्यूमर्स का, herbivorous, carnivorous, omnivorous and detritivorous. So ये चार टाइप्स इसमें है कंज्यूमर्स में। और लास्ट है हमारा डीकम्पोजर्स। डीकम्पोजर्स यानी जो वेस्टेज खाते हैं। वेस्टेज जैसे एग्जांपल के तौर पर आप लीजिए, आप कुछ फूड रखिए, आज सुबह एक सॉइल के ऊपर, एक ज़मीन के ऊपर फूड रखिए, वो शाम तक फूड गायब हो जाएगा। अब जैसे फॉर और एक एग्जांपल ले लीजिए, आप एक प्लेट में एक फूड रखिए, एक चार पाँच दिन फूड रखिए, उसमें वो एक क्या बोलते हैं, फंगी जमा होता है, उसे हम कहते हैं डीकम्पोजर। इसमें एग्जांपल आता है बैक्टीरिया और फंगी, दोनों इसमें एग्जांपल्स आते हैं। और जैसे जहाँ पर पानी पड़ा हुआ रहता है, जैसे एक महीना दो महीना पानी पड़ा रहता है, वहाँ पर ग्रीन ग्रीन कलर का आता है, ग्रीन कलर, उसे हम कहते हैं एल्गे, वो भी यहाँ पर डीकम्पोजर्स में आता है दोस्तों। सो हमने देखा बायोटिक कंपोनेंट्स में तीन थे, प्रोड्यूसर्स जो अपने आप फूड प्रोड्यूस करते हैं, कंज्यूमर्स जो प्रोड्यूसर्स के प्रोड्यूसर्स से भी डिपेंड रहते हैं और दूसरे एनिमल्स भी कंज्यूमर्स डिपेंड रहते हैं जो अपने आप फूड खाते हैं, दूसरों के ऊपर डिपेंड होकर फूड्स खाते हैं, उसे हम कहते हैं कंज्यूमर्स। डिकम्पोज यानी जो एनिमल वेस्टेज या तो भी ह्यूमन वेस्टेज को खाते हैं, ये कहते हैं डिकम्पोजर्स। अब बढ़ते हैं हमारे अबायोटिक कंपोनेंट्स के ऊपर दोस्तों। दोस्तों अगर अबायोटिक कंपोनेंट्स नहीं रहेंगे एनवायरनमेंट में, नॉन लिविंग थिंग्स नहीं रहेंगे, तो बायोटिक तो मर ही जाएंगे, वो समझ लीजिए आप। अब जिसमें इसमें दो प्रकार आते हैं, एक तो आता है फिजिकल फैक्टर्स, दूसरे आते हैं केमिकल फैक्टर्स। फिजिकल फैक्टर्स में और सब डिवाइडेड है क्लाइमेट फैक्टर, जैसे अब जीने के लिए हमें सनलाइट चाहिए, प्लांट्स उगाने के लिए सनलाइट चाहिए, तो सनलाइट ज़रूरी है। टेम्परेचर होना ज़रूरी है, अगर ज़्यादा टेम्परेचर होगा तो मर जाएंगे, कम हो गया तो भी मर जाएंगे। सो मीडियम टेम्परेचर चाहिए, विंड चाहिए, हमारा हवा, हवा जीने के लिए हवा चाहिए, प्लांट्स को भी विंड चाहिए होगा, एयर चाहिए होगा। उसके बाद रेनफॉल तो ज़रूरी है, अगर रेनफॉल नहीं होगा तो प्लांट्स उगेंगे क्या और हम खाएंगे क्या, और दूसरे जो एनिमल्स खाएंगे क्या। सो इसलिए नॉन लिविंग थिंग्स भी ज़रूरी है। उसके बाद आता है एडाफिक फैक्टर, जिसमें soil, soil type, soil moisture, soil moisture यानी सॉइल भी चाहिए होगा। अगर प्लांट्स उगना है तो सॉइल चाहिए होगा, सॉइल नहीं होगा तो हम रहेंगे कहाँ, नीचे मिट्टी है, मिट्टी के ऊपर ही हम ठहरे हैं, सो इसलिए सॉइल होना भी ज़रूरी है। उसके बाद ज्योग्राफिकल फैक्टर, ज्योग्राफिकल फैक्टर भी बहुत ही ज़रूरी है। अब जैसे यहाँ पर हमारा कर्नाटक में अलग टेम्परेचर होगा, अलग तरह के हम फूड खाएंगे, और जहाँ पर जम्मू कश्मीर है वहाँ पर ज़्यादा ठंड रहती है, वहाँ पर लोग कुछ हीट वाले आइटम्स खाते हैं। सो इसलिए ज्योग्राफिकल फैक्टर्स भी इंपॉर्टेंट है, अबायोटिक कंपोनेंट्स भी इंपॉर्टेंट है। अबायोटिक में फर्स्ट है फिजिकल फैक्टर, फिजिकल फैक्टर में और तीन टाइप्स आते हैं, क्लाइमेट फैक्टर, एडाफिक फैक्टर और ज्योग्राफिकल फैक्टर। सो दोस्तों ये हो गया हमारा फिजिकल फैक्टर। नेक्स्ट बढ़ते हैं केमिकल फैक्टर, लास्ट फैक्टर जो अबायोटिक कंपोनेंट्स में आता है, केमिकल फैक्टर्स भी होना ज़रूरी है। अब जैसे केमिकल्स जैसे होते हैं जो एयर में, सॉइल में, सॉइल में आते हैं, जैसे example carbon dioxide, oxygen, potassium, hydrogen, ये सब हवा में और सॉइल में प्रेजेंट होते हैं, तभी तो हमारी ज़िंदगी चलती है। अगर ये नहीं होंगे तो हमारे, हम ऑक्सीजन अगर नहीं रहेगा, हम ऑक्सीजन नहीं रहे तो हम मर ही जाएंगे, जो एयर में प्रेजेंट होता है। सो दोस्तों बायोटिक भी ज़रूरी है इन्वायरमेंट में, अबायोटिक भी ज़रूरी है। सो दोस्तों हमने आज के इस वीडियो में देखा स्ट्रक्चर जो एक के ऊपर एक डिपेंड होते हैं अपनी ज़िंदगी चलाने के लिए, अपनी ज़िंदगी आगे बढ़ाने के लिए। सो दोस्तों ये था हमारा ECOSYSTEM का STRUCTURE. I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। सो दोस्तों, हम ENVIRONMENTAL STUDIES SYLLABUS स्टार्ट किए थे जो सेकंड सेम के लिए, हर डिग्री के लिए, B.COM, BA, B.Sc सबके लिए है। सो इसीलिए क्लासेस भी आते जाएंगे, सिलेबस भी कंप्लीट होगा और प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, जहाँ पर आपको सारे क्लासेस मिलेंगे। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। Thank you so much.